नमस्कार, आप देख रहे हैं BT News Bihar. मैं हूं आपके साथ गोपाल कुमार। अभी हम मौजूद हैं सफापुर पंचायत, सफापुर ग्राम में, जो कि मेरे साथ सरपंच प्रत्याशी बम बम पासवान जी मेरे साथ मौजूद हैं। थोड़ा इनसे कुछ खास बातचीत करते हैं। आगे का इनका घोषणा पत्र क्या है और इनका लक्ष्य क्या है। बम बम जी नमस्कार।
जी नमस्कार सर।
नमस्कार। बोले आगे आपके पं, आपका घोषणा पत्र क्या है?
सर देखिए, पहला मांग तो ये है जनता का जो न्यायिक व्यवस्था दुरुस्त नहीं है। जैसे मान लिया जाए किसी के आपस में झंझट होता है तो पेंडिंग पड़ा जाता है, और जब पेंडिंग पड़ जाता है तो आदमी जो है वहीं टूट जाता है। मेरा मुख्य उद्देश्य है न्यायिक व्यवस्था को दुरुस्त करना।
क्या आपके पंचायत में बीते पाँच वर्षों में क्या ऐसा काम नहीं हुआ जो आप सरपंच पद पर आए हैं और सरपंच बन के आप जनता के बीच ऐसा काम करके जनता को दिखाइएगा?
देखिए, जब मैं क्षेत्र बराबर घूमता हूँ, मेरा काम जो था घर घर जाके कपड़ा को बेचना, ठीक ना। तो जब मैं क्षेत्र घूमा तो पता चला कि कोई झंझट जब हुआ तो पेंडिंग पड़ जाता है, और ये से ग्रामीण जो है बहुत आक्रोश है, और सबों ने मुझे कहा कि आप सरपंच से लड़िए और मैं आप लोगों का सहयोग करूंगा, हम सब मिल के आपको सहयोग करूंगा, और एक आप ही हैं जो इस न्यायिक व्यवस्था को दुरुस्त कर सकते हैं, और मेंटलिटी आप में है जो न्यायिक व्यवस्था को कैसे दुरुस्त करना है, आप में वह क्षमता है।
अच्छा बम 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 जी ये बताइए, क्या आपके पंचायत में आपके पंचायत में विकास हुआ है?
देखिए, विकास तो धरातल पर जो मुझे तो दिख नहीं रहा है। अब विकास कागजी तौर पे हुआ ये तो मैं नहीं जानता, लेकिन धरातल पर तो नहीं दिख रहा।
आप ग्रामीण हैं, आप वहाँ के अभी सरपंच पद के उम्मीदवार हैं, आपको तो सारी बातों को जानकारी लेना है जो क्या धरातल पे हुआ है, क्या पेपर पे हुआ है। तो थोड़ा विस्तार रूप में बताइए क्या विकास हुआ है, जैसे सड़क हो, घर हर घर नल जल योजना हो या जो भी हो, क्या लग रहा है जी विकास हुआ है या नहीं हुआ है, थोड़ा खुल के बताइए।
देखिए, जहाँ तक मैंने देखा है कि जहाँ रोड भी बना हुआ है वहाँ रोडों को जो है बीचों बीच तोड़ के जो है अच्छी रोड को वो जो है तोड़ के ऐसा बन गया है रोड जो पैदल चलने में भी बहुत मुश्किल है। और उसके बाद जो है जैसे बारिश हो जाती है तो इतना किचकिच हो जाता है और इतना पानी जम जाता है जो चलने में इतनी कठिनाइयाँ होती है। कोई साइकिल से गिर जाते हैं तो कोई पैदल ही गिर जाते हैं, गाड़ी तो चल ही नहीं पाती है। और जहाँ तक मेरी समझ है कि वो जो टूटा है उसको जो है सही रूप से उसका उसको जो है भरा ही नहीं गया है, गड्ढे जो गड्ढा गड्ढा ही छोड़ दिया गया है।
और क्या विकास नहीं, वो तो सड़क का मैटर बताया, सड़क का मैटर बताया, और आगे का मैटर बताइए जो आगे और क्या विकास नहीं हुआ है।
देखिए, जैसे मुख्य तो जो है जैसे घर को मिलना, घर भी जो है बहुत को मिला है तो उसमें बहुत लोगों ने शिकायत किया है कि जो कि मुझे घूस लिया गया है, इंदिरा आवास में इतना मांग रहा है और कोई भी काम हो जो उसमें जो है मुझसे घूस ही मांग मांगा जा रहा है। तो पूर्ण रूपेण जिसके पास जो है घूस देने की क्षमता होती है दस हज़ार बीस हज़ार तो उसका काम हो पाता है, बाकी का तो काम होता ही नहीं है।
मतलब पूर्ण रूप से कहिए ना, यहाँ पे इस पंचायत में विकास नहीं हुआ है, विकास नहीं हुआ है।
जी। जी जी।
तो आगे अगर जनता आपको अपना बहुमूल्य आशीर्वाद दे के और सरपंच पद पर बैठाते हैं तो आप किस तरह से विकास करके दिखाइएगा?
जी। देखिए, सरकार जो एजेंडा तैयार की हुई है, ठीक है, उस तरीके से जो मुझे जिम्मेदारियां दी जाएगी उस जिम्मेदारियां को जो है मैं अपने सिरोभार समझ के बहुत ही बखूबी से अपने हिसाब से चलाने का प्रयास करूंगा।
और आप बोले जो जितना भी गांव में झड़प हो या किसी जमीनी विवाद हो या जो भी हो, सभी का केस थाना ही आ जाता है और कुछ जो वहाँ के वर्तमान के जो सरपंच हैं वो नहीं कर पाते हैं। क्या लग रहा है आप सरपंच बनिएगा तो काम करके दिखाइएगा?
जी देखिए, बहुत प्रयास करेंगे, काफ़ी हद तक प्रयास करेंगे कि थाना तक मामला नहीं जाए, काफ़ी हद तक प्रयास करेंगे।
तो अभी आप सुने जो अभी सफापुर पंचायत के सरपंच पद के उम्मीदवार हैं बम बम पासवान जी, अभी इनका वक्तव्य सुन लिए। ये बोले यहाँ पूर्ण रूप से विकास नहीं हुआ है, जो निवर्तमान के सरपंच हैं वो कुछ विकास नहीं किए हैं, सारी केसों को उलझा के रखते हैं, सभी को थाना भेजा जाता है। तो अगर हम सरपंच पद पर आते हैं तो ऐसा कुछ विकास करके दिखाएंगे। धरातल पर कोई काम नहीं हुआ है, सभी काम पेपर पे हुआ। क्या बम बम जी?
जी।
सभी काम पेपर पे हुआ है और हम आएंगे तो उसको धरातल पर उतार कर दिखाएंगे। तो ठीक है, आप बने रहिए BT News के साथ। मैं हूं आपके साथ गोपाल कुमार।